सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। बात हम कर रहे थे Laplace Transformation की, हायर मैथमेटिक्स की श्रृंखला चल रही है, उसी में टॉपिक है ये थर्ड सेमेस्टर, सेमेस्टर थ्री यूनिवर्सिटीज़ का, उसका ये मैथमेटिकल मेथड्स जो बुक है उसका ये पार्ट है। ठीक है, Laplace Transformation में बता दिया था, चूंकि उसका इस्तेमाल यहाँ पर होगा इसलिए आप डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया, उसको पहले देख लीजिएगा तब इस पर पहुंचिएगा। इसकी पहली प्रॉपर्टी होती है Linear Property. क्या होती है Linear Property? ये कह रहे हैं कि अगर मान लें कि if F one T and F two T, F three T, बहुत सारे हो सकते हैं, are the functions, are the functions, ये एक फंक्शंस हैं, टी के फंक्शन है एक तरीके से, इन्हीं का तो Laplace Transform करते थे आप, एल ऑफ एफ टी करके निकालते थे। तो कहते हैं अगर एफ वन टी और एफ टू टी ये फंक्शंस हैं, then ये कह क्या रहे हैं, कहते हैं कि अगर आप एफ वन टी में किसी कांस्टेंट का मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है, और एफ टू टी में भी किसी कांस्टेंट का मल्टीप्लाई हो और इन्हें ऐड करें और जो रिजल्ट है इस रिजल्ट का Laplace Transformation निकालना चाहें तो ये इक्वल टू होता है, ये कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, Laplace Transformation of F one T हो जाएगा प्लस ये सी टू बाहर आ जाएगा और Laplace Transformation of F two T हो जाएगा। ये आपसे कह रहे हैं, है कुछ नहीं, मतलब कह रहे हैं अगर दो function T one T, T और टी के हैं, एफ वन टी और एफ टू टी, उनका लाप्लास निकालना है तो नियमतः उनको अलग अलग लाप्लास आप निकाल सकते हैं। पहली बात तो अलग अलग लाप्लास निकाल सकते हैं, लेकिन सी वन सी टू से मान लिया मल्टीप्लाई है या C one C two are constant, C one and C two are constants. देखो ध्यान से क्या होता है। पहली बात तो एफ वन टी और एफ टू टी का लाप्लास क्या होता है, समझ, ये समझिए आप, we know that, इसको प्रूफ करने जा रहे हैं, इसको कहते हैं Linear Property. ठीक है, जब आप कभी ऐसा रूल लगाएंगे ना तो आप लिखेंगे बाय Linear Property, आपको प्रॉपर्टी लिखनी पड़ेगी। We know that, we know that कि Laplace Transformation of F one T अगर निकालना हो, जिसको कि हम एफ वन एस लिखते हैं एस के टर्म में, तो इसका फार्मूला आपको बताया गया था zero to infinity, zero to infinity e to power minus S T F one T D T. ये आप जानते हैं। Laplace Transformation of F one T निकालना हो तो होता है zero to infinity e to power minus S T F one T D T, और Laplace Transformation of F two T निकालना हो तो इसका, जिसको कि हम एफ टू एस लिख सकते हैं, इसका फॉर्मूला था zero to infinity e to power minus S T F two T D T, ये हम जानते हैं, ठीक है। अब हम करेंगे क्या, ये पूरा जो फंक्शन है ना इसको एफ टी मान लेंगे और इसका Laplace Transformation निकालने की कोशिश करेंगे और ये अपने आप ये निकल आना चाहिए। Now now Laplace transformation of C one F one T plus C two F two T, अगर पूरे का लाप्लास हम निकालें तो हम जानते हैं e to power minus S T के साथ ये मल्टीप्लाई में लिख दिया जाता है, ये रूल होता है। तो ये क्या लिखा जाएगा, जीरो से infinity e to power minus S T और इन ब्रैकेट क्या आएगा, C one F one T plus, the writing गंदी है इसको मैनेज कर लीजिएगा, एफ टू टी, ये लाप्लास हो गया डी टी, यही होता है ना। अब इंटीग्रल को ओपन करिएगा, इंटीग्रल ओपन करना आपको आता है कि अलग अलग कैसे इंटीग्रेट हम करते हैं, ठीक है। देखिए इसको इंटीग्रल खोलना आपको आता है, इक्वल टू, हम जानते हैं इसका अलग अलग इंटीग्रल हो सकता है और ये सी वन बाहर आ सकता है, तो आएगा C one integral zero to infinity. अब आप कहेंगे ये तो आपने, मैं लाप्लास थोड़ी लगा रहा हूँ, अब तो लाप्लास खत्म हो गया, अब तो इंटीग्रल लगा रहा हूँ मैं, तो सी वन बाहर हो गया, ये आएगा e to power minus S T F one T D T plus C two बाहर हो गया, integral zero to infinity e to power minus S T F two T D T. अभी आप पढ़ चुके हैं सी वन, ये क्या है, ये भी आपने पढ़ा है Laplace of F one T और प्लस ये क्या है, ये Laplace of F two T, यही तो आपने पढ़ा है ना, यही हैंस प्रूफ्ड हो गया। तो ये आपका Linear Property का प्रूफ है कि Linear Property होती क्या है। <clears throat> एक आध एग्जाम्पल देख, देख लेते हैं कि आखिर Linear Property लगाते कैसे हैं, ठीक है। जैसे ये एग्जाम्पल है three T square plus two sine three T plus four e to power T का लाप्लास निकालना है। अब देखो ये भी टी का फंक्शन है, ये भी टी का फंक्शन है, ये भी टी का फंक्शन है, इसके साथ टू थ्री का मल्टीप्लाई है, इसके साथ टू का मल्टीप्लाई है, इसके साथ फोर का मल्टीप्लाई है। तो, तो बाय Linear Property क्या होगा, लिखेंगे थ्री बाहर आ जाएगा, लाप्लास ऑफ टी स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पर फोर टू बाहर आ जाएगा, Laplace of sine three T हो जाएगा, प्लस फोर बाहर जाएगा, Laplace of e to power T हो जाएगा। लिखेंगे by <clears throat> linear property, linear प्रॉपर्टी, ये लिखना पड़ेगा आपको। अब देखिए इसके पहले वाले <clears throat> कॉन्सेप्ट में हमने पढ़ाया है लाप्लास ऑफ टी स्क्वायर कैसे निकालते थे। हमने बताया था लाप्लास ऑफ टी की पावर एन निकालने का तरीका होता है। अगर आप पहले वाला वीडियो देखा हो तो उसमें फार्मूला आपने पढ़ा होगा, क्या फार्मूला था? Gamma n plus one, gamma n plus one upon S to power n plus one. और हमने कहा था अगर एन नेचुरल नंबर है या आपका ये पॉजिटिव इंटीजर आ रहा है तो ये factorial n upon S to power n plus one होता है, है ना। तो देखिए यहाँ टू है ना, <clears throat> टू है यहाँ पर, तो फैक्टोरियल कितना हो जाएगा? फैक्टोरियल टू हो जाएगा अपान एस की पावर टू प्लस वन हो जाएगा। ये आपका लाप्लास किसका हो गया? टी स्क्वायर का, प्लस टू। अब साइन थ्री टी का लाप्लास क्या होता है? साइन ए टी का लाप्लास हमने बताया था a upon S square plus a square, तो साइन थ्री टी क्या हो जाएगा? Three upon S square plus three square plus four. E to power t का लाप्लास क्या होगा? E to power, e to power A t का लाप्लास बताया गया था one upon S minus a, यहाँ पर वन टी है तो आएगा one upon S minus one. तो दिस इज योर आंसर। थोड़ा सा कैलकुलेट कर लो, तीन दूनी छः, six upon S cube plus six upon S square plus nine plus four upon S minus one. इन फार्मूले जो लिख रहे हैं ना, इनको ध्यान से देखिएगा क्योंकि बिल्कुल लाप्लास इनवर्स में इसका उल्टा आपसे प्रूफ कराया जाएगा, ठीक है। तो ये इसका एग्जाम्पल है, बहुत इजी एग्जाम्पल है, बहुत बहुत सारे क्वेश्चन इससे हो जाएंगे। इसके बाद बात करेंगे अगली प्रॉपर्टी की, that will be first shifting property. तब तक गुड नाइट, ओके।